नबस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके यूटुब चैनल पे दोस्तो हाइपर वर्स के रिगारिंग मेरे फ्रेंड ने मेरे से कुछ सवाल किये और उन सवालों का मैं जवाब नहीं दे पाया तो दोसो उनी सवालों के जवाब मैं इस वीडियो के माधियम से देना चाहता हूँ जो भी लोग इस community में काम करते हैं या करना चाहते हैं या फिर उनके बहुत सारे doubts है शायद इस वीडियो के माधियम से मैं हर एक सवाल को clear करने की कोशिश करूँगा मैंने बहुत सारे यहाँ पे चीज़े इकटा की हैं खुद research किया है उस research को मैं आपके सामरे शो करूँगा और दोस्तों आपका ये खुद का भी फर्ज बनता है कि आप भी खुद से research करें खुद से due diligence करें और बहुत सारी चीज़े खुद से देखें फिर जाके दोस्तों आप यहाँ पे start up करें आपको मज़ा भी आएगा काम करने में और हर एक चीज़ की clarity रहेगी तो बिना किसी time को waste किये शुरात करते हैं आज की शांदार वीडियो की और दोस्तों अगर आपका कोई भी doubt रहता है कोई भी सवाल रहता है या फिर आपको कहीं लगता है कि यहाँ पे misguide किया जा रहा है कोई question रहता है comment box में जाके आप comment लिख सकते हैं आने वाली videos में भी हम उनका आपको reply करेंगे ताकि आप बिल्कुल clarity के साथ इस concept को समझ पाएं दोस्तों कुछ बहुत ही महत्तपून सवाल मेरे दोस्त ने किये कि इसकी profile के बारे में पूछा क्योंकि profile के बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं क्या इस company की profile सही है या नहीं है इसके बाद इन्होंने पूछा कि इसके जो कोईन है वो लिस्टेड है या नहीं है इसके बाद उनके जो सवाल आए founder को लेके कि इनका founder की बारे में बात की जा रही है तो इनका founder reality में कोई founder है कहां से है और कितनी उसकी net worth है ऐसे सवाल और इसके इलावा company IPO लाने वाली है माइनिक नाने वाली है सुनने माई है बहुत सारी exchanges पे लिस्टेड है और बहुत सारी exchanges को बना चुकी है कुद की blockchain है दोस्तों जिन सभी सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के मादिम से देना चाहता हूं जी है दोस्तों आप अपनी खुद से भी research करें Google पे जा सकते है और खुद से research कर सकते हैं company के बारे में क्योंकि मैं जो भी यहाँ पे आपको चीजे बताने वाला हूं mostly मैंने internet का ही सहरा लिया है और वहाँ पे आपको बताने की कोशिश करूँगा दोस्तों एक और चीज मैं आपके सामने clarify करना चाहता हूं कि एक creator के पास बहुत बड़ी power होती है या तो वो guide कर सकता है या फिर किसी को misguide भी कर सकता है क्योंकि यह editing का जबान है कोई भी इंसान किसी को भी editing करके या कुछ भी करके गल्त रास्ता भी दिखा सकता है और और सही रास्ता भी दिखा सकता है तो मैं आपसे बिल्कुल एक humble request करूँगा कि वीडियो को देखने के बाद भी आप खुद भी research करें और खुद से भी satisfied होए सबसे पहले जो hyperverse के बारे में बात करते हैं तो hyperverse की official website है h5.thehyperverse.net यहां पर इसको आप सर्च कर सकते हैं और यहां पर sign up और login कर सकते हैं अब सवाल उठते हैं इनके जो basic सवाल की यह है क्या चीज तो उसके लिए हम जाएंगे सबसे पहले Wikipedia पर दोस्तों इसको मैं थोड़ा back कर लेता हूं यहां पर आपने डालना है blockchain global तो दोस्तों यहां पर लिखा आएगा global blockchain तो यहां पर global blockchain के बारे में लिखा Wikipedia और Wikipedia भी एक बहुत ही सही source है यह भी कोई mining and management consulting company headquarter in Melbourne Australia founded as bitcoin group तो इनका bitcoin का ग्रूप फटर रहा है after attempting to become first digital currency company to IPO without so-called backdoor listing दोस्तों यह बैक डोर लिस्टिंग करनी चाहती है अपना IPO निकालना चाहती है इसके लावा दोस्तों इसकी history पर जाएंगे तो यहां पर bitcoin group found होगा था 2014 में और यहां पर mining company है इनकी और partnership की बारे में बात की गी है partnership हुई है यहां पर family and दोस्तों यहां पर रियांजू यह जो चीजे बताए गई है स्टेंबर 2015 और इसको आप सर्च कर सकते हैं wikipedia पर तो यहां पर भी आपको कुछ information मिल जाएगी अगर आपकी English अच्छी है अगर आपको search करना आता है तो आप देख सकते हैं यहां पर Australian government के तरफ से कुछ बताया गया है IPU के बारे में बात की गई है और ऐसे बहुत सारी बाते जो आपको company regarding आपको बहुत सारी चीजी आपको यहां पर पढ़ने को मिल सकती है एक तो होगी यह चीज अब सबसे बात आती है founder के बारे में हम founder के बारे में पढ़ते हैं या फिर तो आप सीधे जाए यहां पर Amazon Prime प Amazon Prime का यहां पर इनका episode यहां पर भी बना हुआ है हम इसको देखते हैं अब इस सीज को अप ध्यान से सुनिए कि क्या मतलब किसी परसन को लेके जब कोई documentary बनती है यह movie बनती है तो शायद उसमें कोई quality होती है या फिर उसमें कुछ अचीमेट की होती है तो उस बसे इन पर एक रियान जू पे एक ब्लोक्चें को लेके documentary बनी है दग्लोक्चेंस इसको अपसुनते हैं and persistently participating and investing in the industry. He saw this as his mission. The path he took embodies the ups and downs, the highs and lows of the entire industry. तो दोसों यहाँ पर पूरी डिटेल समझ सकते हैं कि किस लिए रियान जू ने ब्लोक्चें को स्टार्ट किया था, Sam Nill ने इसको स्टार्ट किया था, क्या मिन का mission था, क्या vision था, आप इसको देखेंगे, तो शायद आपको और clarity आए, आपको इसके बहुत सारे drawback पता चले, या negative point, positive point पता चले, तो इस चीज को आप बिल्कुल देखें, और आपको थोड़ी सी set of section और मिलेगी, इसके बाद हम कुछ और चीजे भी found करते हैं, फोब के बारे में आपने शायद सुना होगा, फोब से होती है कि जो वर्ल्ड के टोप, जो fortune, जो अमीर आद्मी होती है, उसके बारे में वो डालती रहती है, celebrity होगे, चाहे बिजनेस्मेन होगे, चाहे किसी field को लेके होगे, तो दोस्यों यहां पर लिखा गया है, कि bitcoin foundation organization, as released at, name as ryanju has called, for the formation of china, china focused bitcoin, तो china भी digital currency पर काम कर रहा था, चाहिना ने भी इस चीज को लेके, bitcoin जैसे बहुत सारे coins लांच किये थे, तो उसकी तरफ से भी, forb किस तरफ से आई है, और इसको आप और पढ़ सकते हैं, originally posted at yibit.com, यहां पर भी आप इसको पढ़ सकते हैं, और यहां पर क्या उनके बीच discussion हुई, क्या चीज रही, वो सारे चीज आप पढ़ सकते हैं, तो यह सारे चीज आप यहां पर, forb के official website पर जाके भी, की आप चैक कर सकते हैं, तो यहांपे बहुत सारे चीज यही द इता हैं 252... अब आते हैं, क्या इनके सच में कोई exchanges है रिच्ट 되면 कोई वेच्चेंजक्ट आप एक्जिस्ट करते हैं, तो सबसे पहले में यहांपे आता हूं, आप यहांपे आ सकते हैं.. यहां पे जो इनका पहले कोई के वारे मैं बात करने वाला हूँ, उस कोई का नाम है HVT, तो हाइपर वर्स के नाम से इनका जो कोई है, और यह लिए लिस्टिर कहां पे है, यह भी मैं आपको बता देता हूँ, कोई मार्केट कैप, अगर आप क्रिप्टो में काम करते हैं, कोई मार्केट कैप के वारे में आप जानते ही होंगे, कोई मार्केट कैप पे आपने जाना है, और सबसे ऊपर यहाँ पे सर्च बार्ट में सर्च करना है, HVT और आपके सामने यह option आ जाएगा इसे आप select कर सकते हैं यहां पर आ गया rank कितनी है 3446 coin market cap में सिर्फ 12-13 I think 14,000 cryptocurrency पूरे world की 14,000 cryptocurrency लिस्टेड है उसमें से इसकी rank है hyperverse की जो rank है 3446 पूरे world में top cryptocurrency में आता है इसकी rank अभी चल रही है 3446 ठीक है इसके बारे में और इसका price करने चल रहा है 4.47 डॉलर चल रहा है और इसको आप खुद देख सकते है coin market cap इसके बाद इनके business volume कितना है market cap कितनी रखी है और circulating supply कितनी है और इनका graph यहां पर नीचे जा रहा है जो कुछ time पहले इनका value थी आप दे सकते है price क्या था इनका 4.8 यहां पर थोड़ा कम हो गया है 4.5 हो गया है तो यहां पर थोड़ा अच्छी feeling आएगी तसलिह आएगी कि हाँ इनका coin तो at least है कि I think किसी भी coin को coin market cap पे list करना बहुत बड़ी बात है कोई भी company के पास holding होने चाहिए staking होने चाहिए number of user होने चाहिए तब जाके उस coin को list किया जाता है coin को list किया जाता है coin market cap में इसके बारे में आप यहां पर पढ़ सकते हैं बिल्कुल आप time लेके बिल्कुल पढ़ें यहां पर trading volume market rank कितनी है market cap कितनी है हर एक detail आप ले सकते हैं यहां पर इसके बाद इनका दूसरा coin है MOF molecular future तो इसको भी आप coin market cap पे search करें MOF के नाम से जो इसकी अभी current price चल रहा है वो point में चल रहा है और यहां पर इसकी rank दिखी इसकी rank और अच्छी है इसकी rank है 2480 मतलब पूरे world में जो इसकी इस coin की rank है 2480 जो की बहुत बड़ी बात है जैसे की bitcoin first number पे आता है ethereum second number पे आता है bnb ripple ऐसे बहुत सारी coin आते हैं तो इन coin की भी कहीं न कहीं जो rank है आप दे सकते है coin market cap जो की सबसे trusted चीज है किसी भी crypto currency को देखने के लिए अगर आप इस coin market cap में आते हैं तो सिर्फ listed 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 मतलब verified currency permanent जो की मतलब जिसे आप trust कर सकते हैं जिसे आप खीज सकते हैं अगर कोई भी token coin market cap में listed है तो उसको आप बिलकुल तसल्ली से ले सकते हैं और united state dollar में इसकी इतनी value है इसमें आप अपना भी यहां पर feedback दे सकते हैं और बाकी इसमें कुछ और detail देना चाहते हैं तो यहां पर पढ़ सकते हैं side में यहां पर पूरी detail दीगी है price statics में आप जाके पूरा यहां पर सकते हैं price data के वारे में पढ़ सकते हैं और कहां पे मिलेगा, OKX में में मिलेगा, CoinW में मिलेगा, Crypto Exchanges में यहां पे आपको मिलने वाला है, ठीक है, इसके बाद आप यहां पे एक और चीज में बताना चाहूंगा, Who, Who.com इनकी खुद की Exchange है, ठीक है, जैसे Binance Exchange है, Wajir Exchange Exchange है, Coinbase Exchange है, CoinDCX Exchange है, इसे बहुत सारी Exchange है, Who.com इनकी खुद की Exchange है, जिसका नाम है Who.com इसे आप इस पे भी आप जा सकते हैं, अपना यहां पे भी लोगिन कर सकते हैं, और यहां पे भी Cryptocurrency को आप Buy and Sell कर सकते हैं, देखो, Number of currency यहां पे जो Listed है, और यहां आपे देखो, MOF, USDT से Convert होता है, तो इन्होंने भी Future को लेकि अपनी Coin को लेकि अपनी Exchange को लेकि काफी ज्यादा वर्क किया है, और इस पे काफी अच्छा काम भी कर रहे हैं, इसके इलावा अभी तक आपका कोई बहुत सारे डाउट्स भी आ रहे होंगे, और आपके मन में तो प्लीज कमेंड बॉक्स में जा सकते हैं, अगर आपने इस चैनल को लाइक नहीं किया है अभी तक अभी लाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आ रहे हैं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, ताकि मुझे लगे कि कितनी वीडियो यूसफुल है और अन्यूसफुल है, और इसके इलावा दोस्तों के साथ शेयर करें, और यह चीज मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूं, यह चीज मैं खुद गूगल पर रिसर्च कर रहा हूं, आप भी इसको रिसर्च कर सकते हैं, आप भी डालें who.com, आपको यह चीज मिल जाएगी, इनकी अगली एक्षेंज है, यह देखिए, O K X O K X इनकी, खुद की x entrains हैं, 1 रही 2 ऐक्षेंज एसी इनकी क ईक्षेंज हैं, आपको यह थांचंज में भी पार्टनर भी हैं तो O K X 16 इनकी चंच अप इसमें भी उप बिजिट कर सकते हैं, तो एक ईक्षेंज को बनाने में बहुत बड़ी महेंत ल applies हैं, गुब्ल यहां पर running है आप trade कर सकते हैं, invest कर सकते हैं तो okay, X के आप आप यहां पर पढ़ सकते हैं, इनके sport टीम है यहां पर और बागी चीज़ भी पढ़ सकते हैं, बटेखने के इसके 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 इनने गतलиков करें तो कॉलिंस्टार हम यह चाहले कोई लिए सकते हैं जा के इसकते हैं गोगल में इसके यह कोई सकते ह sotto एकांडर संफ पालंडर सलेफ यहां ऐस दो बीखिक और नाहीकिए कोने डाकर मेंकर सकते हैं global साथ में लिखा है founder of call calling star capital तो इसका भी वो founder है and founder of bitcoin development fund member of asian daca blockchain association and chairman of hcash foundation तो यह google भाई साब बता रहे हैं कि यह ryanju है right तो मैंने आपे about calling star calling star पर जाते हैं आपे www.callinstar.com पर जाएंगे जिसके founder है ryanju right तो अब इसको भी देख लेते हैं आप इसको खुछ से research करें आपको तसलिए आईगी आपको अच्छा लगेगा और साथ में आप देखेंगे इनके partner कौन-कौन से हैं इनके क्या-क्या features हैं देखो बहुत अच्छी इनोंने website को design किया है और technology future को लेकर इस चीज़ पर काम कर रहे हैं अब पड़ सकते हैं को लिन स्टार के बारे में about us के बारे पड़ सकते हैं तो features projects के बारे में आप पड़ सकते हैं यहां पर research partner आप देख सकते हैं यहां पर Monash University जहां से crypto के article लिक क्या आते हैं hyper website में जाएंगी आप अगर तो अगर आप यहां से दिखो लिखा है Monash University एस जे यूटी आप इनको सब इन्वेस्टी को पड़ सकते हैं यह बुहान इन्वेस्टी और होंग कॉंग पॉल टेकनिकल इन्वेस्टी तो यह वन दो टो फ इन्वेस्टी से वर्ल्ड की आप इनके आर्टिकल आपको कहां पर मिलने वाले हैं हाइपर वर्स में आपने जान वेव 3.0 क्या है उसको लेके इन्होंने काफी ज्यादा बनाया है जैसे आप अपने स्क्रीप देख पा रहे हैं इसके इलाब आप स्क्रोल करते जाएंगे तो अप इन्होंने टेक्नोलजी को लेके ब्लोक्चेन को लेके बहुत लारी वीडियो बनाई है NFT स्टेकिंग क्या है आप इनके आर्टिकल पढ़ते रहेंगे और यह टोप इन्होंने से आर्टिकल आते हैं इसके इलावा बिटकोईन के बारे में इन्हों वीडियो बनाई है वीर्टियो लिडियो आने वाला है वर्टियो वर्ड में क्या करेंगे अपने ही कोईन इनके जो यह W 됩니다 कोईldigt का हि Espere इसका ही यूज करेंगे इन टैकनोलाजी का ही यूज करके यह अर्निंग करेंगे जो यह कंविटी बिर्ड कर रहे हैं उस कंविटी का यूज करेंगे और आने वाले अपने प्रोड fij्ड SUV को Samil करने वाले हैं तो बहुत इसके बाद हम थोड़ा नीचे जाते हैं इक्विटी पॉर्टफोलियो देखो यहां पर एक्विटी पॉर्टफोलियो बाइनस ग्लोबल ब्लोक्चेन जो इनके फाउंडर है यहां पर कुछ अलग इसके बार मुझे इतना पता नहीं है लेकिन यहां पर लिखा है इसके बार मैं आगे बताऊंगा यह चीज क्या है हुबी ऑस्टेलिया ओलम्पस लैब्स और इसके अगर सबसे लाश में जाएंगे तो आपको यहां पर दिखेगा इसके बाद हम कुछ और सर्च करते हैं अगर मैंने यहां पर सर्च किया था उसके बाद बीडवी.com आपने सुना होगा जूम मीटिंग में अपने फ्रेंड से आपने सीनियर से या फिर किसी भी और से कि बीडवी.com का क्या लेना देना है इनका तो दोस्तों यहां पर बीडवी क्या है बीडवी है दे वर्ल्ड लीडिंग वनस्टोप फाइनेशल सर्विस प्लाट कि बिल्कुर ने एक एक्षेंज की तरह इसको डेवलॉप किया है तो बीडवी.com भी इंक एक और एक्षेंज है जहां पर आप बाय क्रिप्टो कर सकते हैं ट्रीड कर सकते हैं वह देखो इनकी मैं अभी हब तक तीन एक्षेंजिस अलरडी ओपन कर चुका हूं आ इसक्क द आप जाएंके दिखिए मैंने को और चीज चीज में सर्च की थी वह सर्च की थी मैंने H.Cash अगर दोस्तों आप यहां पर डालेंगे गूगल पर जाके H.Cash तो आपको क्या चीज मिलने वाली है अब दोखो यहां पर सबसे पहले है जो मुझे यहां पर मिल रही है अडवाइजरी बोर्ड है उसमें आते हैं रियांजू रियांजू यहां पर भी है मैनेजिंग डारेक्टर ओफ कोलिंस्टार कैप्टल ओवर सैवन सब्सक्राइजरी बिटकोइन मायनिंग अदर लेटर प्रोजेक्ट तो यहां पर इन ने बताया कि यह बिटकोइन मायनिंग के इन्वेस्टर है इसके अरबाबां इनकी प्रोफाईल भी आप इसके लोड पड़ सकते हैं तो यहां पर इन एक उच चीज जो हमें आती है कि रियांजू Bitcoin के इंवेस्टर है और बिटकोइन के फार्म सच में है या नहीं है तो उन्हेंने एक वीडियो में मैंशन किया था जो कि आपको YouTube मिल जाएगी रियांजू के नाम से आप यहां पर डाल सकते हैं रियांजू डालेंगे तो आपको रियांजू लाइब की नाम से या या sliding डालेंगे तो आपको यहां पर रियांजू के एक वीडियो तेक चाएगी fell आप सुन सकते हैं कि यान्जू की बिटकोइन को लेके क्या सोच है माइनिंग किन के फार्म है भी या नहीं है वेसित अहींसा एक एकष्ट्स कोण उन्हों ऒर्लाण बंड करना द известव . क्या इंध मारें भोस् sua प्यद्सbands माम, को वार्म है क्या फस्किक बिटकोटीयों उन्मोड में तो यहां पर बताया है कि Bitcoin को लोग बलते हैं कि एक वर्चुल करंसी है जो मतलब दिखती नहीं है लेकिन यह बहुत है कि Bitcoin को बनाने के लिए बहुत सारी लेक्ट सेटी लगती है बहुत सारे सूपर कंप्यूटर लगते हैं तब जाके Bitcoin को बनाया जाता है और लोग बोलते हैं कि bitcoin तो हावा में बात हो रही है लेकिन bitcoin को बनाने के लिए बहुत सारी electricity बर्न की जाती है पिर यान्जू का मेन बोलना था कि bitcoin एक virtual currency नहीं एक asset है तो इसके बारे में भी आपका कुछ प्रत्क्रिया है तो आप comment box में डाल सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं शायद video लंबी भी हो सकती है लेकिन मैं आपको ब्रोसा दिलाता हूं यह video आपके लिए useful होगी comment box में comment करें hashtag hyperverse डाल के अपने comment कर सकते हैं या अगर आपका कोई सवाल है तो डाल सकते हैं और अभी तक subscribe नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब करें और इस चैनल के मादें से आपको सही स्टिक जानकारी मिलती रहेगी वीडियो को लाइक करें अपने टेम के साथ दोस्तों के साथ अपने कुलीग के साथ इस वीडियो को जूरूशे करें तो हम यहां पर बात करें थे यहां पर जो अर्यांजू जो यहां पर डाल सकते हैं एच.Cash आपको यहां पर यह वैपसाइ्ड ही मिल जाएगी यहां पर इसके जो इन्वेस्टर है लो सबसे हैं यहां पर h.cash को सर्च करेंगे तो यहां पर आ जाएंगे कितनी इनकी एक्षेंज़े हैं, कितनी एक्षेंजे के साथ इनका टाइप है आप दे सकते हैं, karks कोगी चाहिए हुबी होगी और बाकि यहां पर कुछ बड़ी-बड़ी एक्षेंज़े हैं, के यू कोईन है इसके लावा यहां पर हीट बीट सी बहुत सरी एक्षेंज है बीड़लोट कॉम जिसके पहले देख चुके हैं शाहिद यह सारी चीजे एक वीडियो में डिसकस्त नहीं हो पाएंगे लेकिन आप इसको सर्च कर सकते हैं गूगल पे भी तो इसके बाद अगर म करें यहां पर जाता हूं वी रयांजू एक पर फिर से पढ़ते हैं वी रयांजू तो यहां पर बिल्कुल स्वाद मैं यह चीज़ बता भी दिया कि रयांजू इस बेल नोन ऐज ब्लोक्चेन इंवेस्टर इसके बाद हम नेक्स्ट पर जाते हैं कि हाइपर टैक गूप इ बड़े लेबल पर काम कर रही है तो उस पर केस भी का सकती है जैसे कि नहीं नहीं पता है इस चीज को भी मैं पूरा मैंशन करने के गोशिच करूंगा मेरे पास एक स्क्रीन शोट पड़ा हुआ था उस चीज को मैं आपको दिखाऊंगा इसके बाद दोस्तों आप खुद से सर्च करें बिक पीडिया पे और यूटूब पे आप देख सकते हैं और मैं एक और चीज यहां पर में को एक और रिसर्च करने से एक और चीज मिली थी जिहां यहां पर रियांजू के बारे में जाओ टॉंग यूविश्टी से इसके बाद अब थोड़ा इसको स्कूल करते हैं तो आप देख सकते हैं कि मेंबर हैं यह एचकेश फाउंडेशन के मेंबर हैं एशियन डी सी ए ब्लोक्चेन एस्टेशन के और यहां पर इनकी को फाउंडर है कॉलिंस्टान के ब्लोक्चे इसके इलाबा में मेरे पास कुछ और चीज़े हैं मैं वह भी आपके सामने रखोंगा ताकि तोड़े आपको क्लेटी आए इसके इलाबा मेरे पास एक इसकी पीडियाप पड़ी थी तो यहां पर भी रियांजू के बारे में आपको कुछ चीजे मिल जाएंगी जैसे कि इसकी due diligence बहुत सारी वीडियो हैं और बहुत सारी इनके reaction है तो उन चीजों को भी मैं आपको सामने रखोंगा ताकि आपको क्लेटी आए और बाकी बहुत सारी चीजे जो discuss करनी रहे गी हैं देखो यहां पर मॉनाश इन्वेस्टी से भी यहां पर आटिकल लिखके आते हैं कॉलिंस्टार को आप सर्च जूरूर करें cash को भी अप सर्च करें इसके लाब एक और यहां पर डॉक्मेंट था वो भी मैं आपको शो करना चाहूंगा यहां पर ASIC Crunt and historical company extract है यहां पर यहां पर लिखा है कि name है blockchain global limited आप सर्च करें कि global limited कोई company exist करती है या नहीं ठीक है ACN नमबर है इनका 601-628-497 आप इस चीज को भी देख लें इसके अलावे यहां पर time on date है time and date है 3 March 2020 ASCT और यहां पर timing और भी चीज भी पिताएगी है तो यहां पर एक और चीज मैं आपको बताने वाला हूं इस चीज को भी आप सर्च करें तो दोस्तो मैं उमीद करता हूं इस वीडियो में आपको बिल्कुल सही स्टीक जानकारी मिले होगी और अभी तक भी आपके बहुत सारे डाउट्स बचे होंगे अगर आपका कोई भी डाउट है कोई सवाल है कोई सुजाब है तो प्लीज अभी कमेंट बोक्स में जाएं और अपने कमेंट करें वीडियो को लेके कमेंट करें वीडियो कैसी बनी है उसको लेकर कमेंट कर सकते हैं यह मेरा खुद का पॉइंट ओफ व्यू है आप खुद भी एक बार इसको सर्च करें और दोस्तों के साथ अपनी टीव के साथ इसको शेर कर सकते हैं ताकि उन्हें भी क्लिर्टी आये क्यूंकि आज के डाम में ना कोई भी लोग खुछ से रिसर्च नि करना चाहते हैं वो सिर्फ एक दूसरे स करें अगर आप खुछ से रिसर्च करते हैं तो आप सही तरीक्या से उस कंपनी में उस ओगनाजिशन में अपना एफट दे पाएंगे तो इस चीज को बिल्कुल ध्यान लगें और आने विडियो में कुछ और पारेकिस सम्झाने की कोशिश करूंगा अगर इस वीडियो मे दो नहीं किया है तो अभी जुरूर subscribe करें और description में visit करना बिलकुल न भोले क्योंकि दोस्तों description में मैंने important links डाले हैं कुछ important links जिसके वससे आप इनकी official website पे visit कर सकते हैं कुछ links ऐसे important links है जिनसे आप documentary को देख पाएंगे और कुछ और चीजह हैं जिससे आगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है तो वो के लिटी भी आपको आने वाली है तो दोस्तों उमीद करता हूँ useful वीडियो होगी आपके लिए और आपके टीम के लिए और आने वाले मेंबर्स जो इसमें काम करेंगे उनके लिए useful होगी और कुछ भी डाउट रहते हैं केमेंट बॉक्स में डाले मैं उनको उनको आने वाली वीडियो पर जरूर रिप्लाई करूंगा तो अपना कीमती टाइम देने के लिए धनेवाद मुझे सुनने के लिए धनेवाद बहुत बहुत धनेवाद आपका दिन शुप जाए